अग्या वेद्वा अधिनायक जया है जनगनमन अधिनायक जया है भारत भाग्य विभाता पंजाब सिंध गुजरात मराथा प्राविड उतकल बंगा विंध्य हिमाचल यमनागंगा उच्छल जल भितरंगा तव शुब नामे जागे तव शुब आशिश मागे गाहे तव जया काथा जनगनमन अधिनायक जया है भारत भाग्य विभाता जया हिए जया हिए जया हिए जया हिए जया हिए जया जया हिए है हुआ। उसकोरा अप्तेंस अपटने आगवाव के थाओछ। जुए अप्तेंस के थाओगे भूड़ा का दूओ। यथे करेंगे टागवामान देगोपारyesचल के नुट सेल्सागावारागे के याओधान है गोई बिवाज से अंट आट भाज ता मैंट अटार्ट आटस आट का अगाज ए टूर अटकाट्टा अट इंट अक्टन आट आट अूट अल्ठ अट आटे कान इड़ां अटन वर ट्यूंट डे टति अटा आट अटट आ ठार फ्ट एंट इस टा मैं गचेड़ काचा अट अ नुरत विल कोल महावीर सर विल फ्लिप दॉइब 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 नुइब एद दॉइब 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 अब दॉइब टॉइब टॉइब पहले बले वाजी करेंगा और उसके पीछे रनीती लगता है काईने कई आपने स्टडी की है जी बिल्कुल हमारे वास बोलिंग भी ठीक है और बेटिंग भी एक्वेल है और नुरत भाई की जो सामनी टीम है उसमें बोलिंग कापी अच्छी है तो हम चाहेंगे यह पहले बले बाजी करेंगा क्या यह आपने स्टडी जी उनकी स्टडी की कि अब तक उन्हें एक बार भी रंचेज नहीं के डिफेंड करते आएं तो इसलिए आप उनको पहले गेंदबाजी करने का नियोता दे रहें जिए इनोंने पहले चेस कर नहीं दिया क्यूंकि इनके पास बोलिंग कापी अच्छी है नौरत खुद हाओज और फोरिया दोनों बहुत अच्छे बोलर है और अब तक कापी अच्छी केंदबाजी की है हमारे पास भी इक्वल बलेबाजी है तो हम भी अच्छी बलेबाजी करके साथ से सितर के असपास स्कोर खड़ा करने का पर और कैसा एत्मॉस्फेर है डगाउट में टीम में बहुत अच्छा है चेली ओल दे बेस्ट इस मुकाबले के लिए नोनत टॉस आज आपके हक में रही रहा पर लेकिन आप पहली बार वो चीज कर रहे जाएंगे जो अब तक आपने की नहीं इस टॉनरमेंट में हाँ बिल्कुल टोस आड़े बही ने जिता है और उनका निनने देखते हैं अब क्या होता है अभी तक तो हमारे बल्ले बाजों ने बोलरों ने कसभी ने तीन मेज में काफी अच्छा प्रदसन किया है तो निस्ट रूप से हम अपना सो परसें देना चाहेंगे तो कितने तरक रोगना चाहेंगे विल्कुल यह हम तो हम तो यही चाहेंगे चालीस पittaस कितने इनको रोगना कोशिश कयरेंगे और एपकोछी और реशीरा है टीम के अढ़रे ने दर Biya अख कोची मनीश के बारे बना चाहेंगे मनीश सार्जों मारा बहुत अच्छा है तो देने सेंटर इस दाट इस प्राग्या जाइंट वस्वान देल कम आउट बाट फर्स्ट सेंटि है कि जो भी मैदान के बार जो अपनी रोड बनी वे उस पर अगर आप बैटें तो कुरुपया वहाँ से उठकर आप चैर्स लगाई गई आपके लिए ग्राउंड में तो वहाँ पर आकर आप मैच का आनन लीजिए आपके लिए सीट्स लगाई गई है आप महाँ पर जाके बैट कर मुकाबले का आनन लीजिए झाल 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 झाले पूल fit uh a और शत् Peace झाले जाले को जा लेखी झाले रहों कितम्ल bene को छार झाले अईम झालím सत्त झाल権 मैं झाल मैं आल झाल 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 डेस्टिनेशन डिसाइड कर लिए कि कहां वो जश्ट न मनाने जाएंगे अगर को जो टीम चैंपिन बनती है और मन इसकल पूरी तरीकी से निरक्शन करके आच चुके होंग कोंग की उसाइलेंड का जहां पर ये टीम जश्ट नमरारी जाएंगे अगर फाइनल जीत गए तो क्या इस गेंद को रोक पाएंगे बड़ी जल्दी से की इन तक पहुंचे तीसरण लेना चाहते हैं आप अच्छित नहीं हाँ ना हाँ में और क्या ये विकेट है, जी हाँ, दुविधा में नजर आए, हाँ ना, हाँ ना में, यहाँ पर विकेट गिर गया, इसकी जरुवती नहीं यहाँ पर, इस समय इस विकेट की गिरने की जरुवती नहीं ना उठोते वे यहां पर किशन तीसरा रन लेना चाहते थे वो दुविधा में थे रन लेयाने और उसमें यहां पर विक्र गिरता प्रलाद का बहतरी न्टो वाँ डीब से नए बल्ले बाज कल के मुकाबले के हीरो लोकेश जाट एक अच्छी गेंद यहां पर इसी के साथ यहां पर एक काम्याब ओवर एक गेंद अभी शेश है जिस तरी के स्कूरर हमको बता रहे हैं कि एक गेंद शेश है आख रिगेंद इसोवर की आख रिगेंद इसोवर की ते इस पे चार एक अच्छा स्पेल यहाँ पर भवानी का देखने को मिला है एक दिशनल पांच ओवर पांच रन दो विकेट और इनकेस के इन बादी स्पेल में तीन विकेट कुल गिरें जहाँ पर एक रन आउट की रूप में किशन का विकेट मिला जाइंट्स को कम से कम प्रियास ही करना होगा साथ पैसर तक तो पहुँचे उसके लिए इन बच्छे में कुछ और में दसरन प्रतियोवर बनाने होंगे कदमों का किया इस्तवाल नूरत नूरत नहीं करेंगे कोई गल्ती और बड़ा विकेट यहांपर मावीर ने प्रियास किया बड़ा हिद लगाने का यहांपर इसी के साथ छे ओवर समाप तेईस पे पाँच कि बड़ा विकेट बड़ा विकेट प्रियास अच्छा था मावीर का जानते थे कि इस समय उनको हिट्स लगानी थी सोच अच्छी थी पर लेकिन जो नतीजा वो चाहते दिवो मिला नहीं उनको कुशल अपना दूसरा ओवर करते हुए सामना करेंगे उनका लोकेश चाट इन फार्म बैडर कल अच्छी बले बाजी की गेंबाजी अच्छी की रंस कहां से आएंगे जाइंट्स के लिए क्या है लोकेश चाट वो रंस से लाएंगे पहली गेंद यहां पर देखना होगा क्या यह गेंद कैरी की है जी हाँ उसी का यहां पर अर एक बार लगता स्क्वेल लेगा अंपायर से कन्फर्म करेंगे क्या यह गेंद दस्तानों में सीधी गई या उसके आफ विगिट कीपर के दस्तानों के आगे टपा खाने की बाद गलफ्स में गई यही कुछ यह आपर अपने साथी खिलाड़ी अंपायर ने पूछा नाट आउट का इशारा क्योंकि यह गेंद आगे गिर चुकी थी वि अभी तो आक्रमन में शानती लाल का आना बाकी है एक ओवर नूरत का अब की बार नहीं पड़ेगी स्क्वेर लेगा बार की जरुट विकिट मिलता हुआ याबर प्रड़ेगा नहीं आपायर नहीं प्रड़ेगा क्योंकि आपायर नहीं और फुकी बार नहीं प्रता है तेईस पेछे नए बल्लबाज अफ्रीज पर आते हुए इस भी इचे ड्राइव कर दिया है यहां पर एक रन के लिए चोबीस पिछे किसी ने उमीद नहीं कि थी इस प्रकार है से यह बल्ले बाजी लड़ खड़ाएगी अच्छा शौट यहां पर रन आउट का मौकर डिरेक्टिट होती तो नीचे दिलूप से रन आउट हो जाते और देखिए बड़े चालाग चतूर यह तीन सिलेक्टर्स जूनियर सिलेक्टर्स हर खिलाड़ी के उपर नजरे बनाएवे हैं कि इनको इस तरीके जे फील्ड करनी चाहिए थी गेंद को नूरत को यह फील्ड लगानी चाहिए थी मावीर को यह शौट के लना चाहिए था लगातार चर्चा कर रहे हैं कॉमेंटरी बॉक्स के सामने बैट कर कद्वों का इस्तवाल किया एक रन्या मिल जाएगा लगातार एक दूसरे को टिपनी देते वे कि क्या करना चाहिए था किस गेंद पर कौन सा शौट खेलना चाहिए था किसको पहले आना चाहिए था किसको बाद में इस समय इन बच्ची वी गेंदों पर प्रयास यही करना चाहिए कि जितने ज्यादा से ज्यादा रजोड सकें यहां पर जाइंस वो जोड़े अच्छा शार्टर गाप डून निकाला आया पर केंद को करीब आ नहीं थी अपना और थर्ड मैं के चेतर से चोका निकाल लिया यहां पर टाइमिंग प्लेस्मेंट दोनुए बढ़िया इसे के साथ साथ और की समापती पे तीस रण चाह विकेट की नुकसान थे हैं अच्छा विकेट की नुकसान थी अच्छा विकेट की नुकसान थे हैं पढ़िया शॉट वहां पर पिछली गेंट पर देखने को मिला था आनिल के द्वारा गेंट कुछ देर के लिए हवाँ में जरूर पर लेकिन उसी चेतर से फिर से चौका निकालना चाहते थे इस बार लोकेश जाट रहां पर फिल्डर तैना थे समित भवानी बैक्वर्ट पॉइंट पर और यहां पर गलती कर बैठे और आसान सा कैश तामा दिया यहां पर भवानी को एक और विकेट का पतन या होता हुआ दोहरे मन में थे स्कूप करू या स्वीप करू और जब तक मन बनाते गेंग बल्ले से टक्रा कर सीथे वहां पर बवानी के हाथ में कैश जाता हुआ एक और विकेट और पहली बार इस प्रत्यों की तामे बल्ले बाजी करने का मौका मिलता हुआ कालू रामचाट को अब प्रियासिय करना वागी इनको कम से कम 20-25 और जोड़े स्कूर बोर्ड में ताकि एक काटे का मुकाबला देखने को मिले हमको 31 रन पे 7 विकेट गवाचु की जाइंट्स की टीम पहली गेंद मौका था रिवर्स वी बखेलने वागए कनेक्शन हुआ नहीं उतना बढ़िया दॉट बाल यच्छा वर यहां गटतावा मातर एक रहने एक विकेटी सोवर से वाइड का इशारा अंपायर का इस अतिरिक्त रन के साथ को और बढ़ करोता वा बत्तीस यह क्या एक और विकेट का पत्तन होगा नहीं प्रियास अच्छा था अबदुल का लेकिन कि इन तक पहुँचे ने एक मौका क्या रन आउट का भी था दोरन के साथ अपना खाता कोलते हुए यहां पर कालूराम जाट चौटीस साथ विकेट के नुकसान पर अच्छी गेंद यहां पर सारी गेंद बाजों ने अच्छी गेंद बाजी की है आखरी गेंद इस ओवर की आइस के बाद दोर और शेश शाट यहां पर बढ़िया था लेकिन वो कैप नहीं ढूट पाए सोच अच्छी यहां पर रन बनाने के लिए इसी के साथ आट ओवर की समापती पे आट ओवर की समापती पे स्कोर हो तब आप थीस साथ फुकेट की नुकसान पे स्लिंगी एक्षिन के मास्टर नौरत साहू कप्तान आकरवन में आते वे अलका सा बदलाव करते वे फील्ब में वहां पर एक्स्टर कवर्स से डी पॉइंट पे तैनाद करते वे आप प्रजात को नौबॉल फ्रान्ड फूर्ट नौबॉल यहां पर पहले बार देखने मिरा इस टूर्णरमन में कि फ्रान्ड फूर्ट नौबॉल और फृट का इशारा उंपायर का इसी की कुछ जरूयाँ चाइंड को थी अब देखना होगा Gageंडर क्या इस फृट का फाइदा वाइट काईशार आपार का फ्रेट जानी रहेगी याँ बर एक और नोबॉल और यहाँ पर दूसरे रन के लिए दौड़ते वे और पूरा भी क्या वो रन एक और फ्री हिट यहाँ पर इसके किसी ने उम्मीद की नहीं थी अब तक एक भी नोबॉल नहीं की थी आज दो दो नोबॉल कर बैटें यहाँ पर कप्तान नौरत फ्रांट फुट नोबॉल जो हमुमन देखने को मिलती नहीं इनसे इस फ्री हिट पर जादा कुछ नहीं कर पाए यहाँ पर गजेंदर डॉट बॉल एक तालीस साथ विकेट की नुकसान पर कुछ और प्रियास करने का यहाँ पर बनले बात का इरादा और उसमें काम्याब ही हुए बैतरीन शौड यहाँ बर गजेंदर का रिवर्स स्वीप यह रिवर्स कूप जिसमें काम्याब हुए पैतालीस रन यह महेंगा ओवर्स साबित होता हुए कप्तान का यह महेंगा ओवर एक और बैतरीन शौड और गैप में आता हुए चोका रनों की बारिश इस ओवर में होती भी दबाव निच्ची त्रूप से अब के इन बास के उपर हो दबाव जलक रहा है इस ओवर को बड़ा बनाने के प्रियास में आपर का जंदर दो चौके जड़ चुके और कुछ चौके जड़ना चाहेंगे इस बच्चे वे गेंदों में स्कूब केलने आगए अब की बार कामयाब हुए नहीं रिवार स्कूब केलते दो उस पर बहतर नतीजा मिलता उनको दो नो बॉल दो चौके यह महेंगा ओवर अब तक इस पारी का सिंगल के साथ अपने पास रखेंगे स्ट्राइक या दूसरे के लिए जाएंगे नहीं खुद के पास यहां पर स्ट्राइक के इस समय कालू रामचार्ट के पास आखरी गेंद इस सोवर की इसी एक रखेंगे साथ पचास रखेंगे पूरे होते हैं अब जाइंट्स के कमाल का शाट फिल्ड डी पे मौजूद और उतना अच्छा कैच उन्दा कैच यहां पर फिल्डर वा तैनाता दोड़कर आया और सुनिचित किया नजरे जमाई रखी गेंद के बरोर कैच ला बग लिया शांतिलाल का वो बड़िया कैच बड़ी शांती से उन्होंने इस कैच को पूरा किया इतना असान था नहीं वो कैच आठवा जटका या लगता वा जाइंट्स को आकरी ओवर पचास पे आठ शांतिलाल करेंगे आकरी ओवर यहाँ आठ वा ला जाइंट्स को आथ ऊड़्यक बस्वर शांतिलाल करेंगे इस पूरा जाएंट्स की हो ओ़िया ओवर लिया हुआ है कि अचिये अच्छाइब टो और को यह और विघट का पतर हो जाएगा यहां गजंदर को स्ट्राइक देना जाते दें जिसमें बिना गेंद के लिए आपर सलीम रणाउट नवे विकेट का पतर नियापर आखरी बलने बास महंदर चार्ट अफ्रीज पर आते वे स्ट्राइक पर भी वहीं होंगे सिंगल लेते वे पहली गेंद पर खाता खोलते वे स्ट्राइक यहाँ पर गजंदर के पास बची भी खुछ गेंद पर गजंदर प्रयास यहीं करेंगे दो तीन चौके लगाए जाए वो स्कोर को साट के उपर पहुचाए जाए और जिस तरीके से कॉमिंटरी बॉक्स के साबने अटकले लगा हैं चार में चौबीस हो सकते हैं अब देखना हुआ किस की जुबान यहाँ पर खिलती है क्योंकि दूसरी तरफ जो उसके विरुद थे वो कह रहे हैं कि एक में विकेट गिर के टीम ओल आउट भी हो सकती है बहुत कुछ हो सकता है शाट बढ़िया वो चार में सोला में एक तो आ गया है अब क्या तीन में बारा और आ जाएंगे उपर कीवी गेंद बड़ी आंदाज में या लॉफ्ट कर दिया उसको कवर्ज के उपर से फील्डर के पास कोई मौका नहीं कप्तान अब गेंद बास के पास जाते हुए कई नहीं कोई फाइनल है और जानते हैं कि अब तक उनकी टीम ने पहले ही बल्ले बाजी किये कभी रंड चेस किया नहीं इस प्रतियोगी था में आज पहली बार वो रंड चेस करने उतरेंगे इन आकरी कुछ चोवर्स में काफी रं लुटा दी है उनकी के इन बास उने जिसमें स्वाइब कप्तान जिमेदार है जिस तरीकी से उन्होंने पिछला ओवर किया हलका सा फील में बदला डॉट पॉल प्रियास अच्छा कर रहे हैं यहां पर गजंदर की किसी तरीकी से कुछ और रं जोड़े जाय स्कोर बोर्ड में बारा की इन दुगर सामना करके उननीस पर बल्ले बासी कर रहे हैं सीधा महावीर के पास जो अच्छे फील्डर है बैतरी इंत्रो आकरी गेंद क्या आकरी गेंद पर यहां पर में अंदर चौका लगा पाएंगे और स्कोर को साट के पार पहुचा देंगे देखना होगा या फिर सिंगल ही मिलेगा या विकिट आएगा आकरी गेंद सत्तावन नो विकिट की नुकसान पर और इसे के साथ यह रन आउट आकरी गेंद पर निर्धारित दस ओवर में यहां पर चाइंट ने बनाएं सत्तावन रन पूरी टीम यहां पर आउल आउट हो गई आएष बनारी विक गे यहां ऩाल्य इस अटर्फवड़के लिए जो भीया देओने स्कोरिक कार्ड दिखाते हैं लाजवार के बात करें तो यहां पर सबसे ज्यादा रन गजेंदर ने बनाए 20 रन 8 रन महावीर कप्तान ने बनाए 7 रन बागी किसी का ज्यादा योगदान था नहीं और उसी के चलते दस ओर में 17 रन पर अल आउट होगो यहां पर चाइंस की टीम है और एक नज़र गेंदबाजी के उपर डालते हैं जिस तरी किसी गेंदबाज होने गेंदबाजी की है सबसे सफल के इंदाज यहां पर रहे भवानी जी नोने तीन विकेट चटका है नूनत कफ्तान ने भी दो विकेट चटका है लेकिन आज महेंगे थाबित हुए उनका आकरी और काफी रन लोटाया उनोंने अकुशल और शांतिलाल को भी एक विकेट मिले यहां पर लक्ष मिला है जी हाँ दस सोवर में 57 रन बनाने यहां पर लाइन्स को क्या यह रन यह बना पाएंगे या नहीं देखना होगा टारगेट 58 रन का है यहां पर 57 रन बनाए उनोंने दस सोवर में 10 फिकेट को कर यहां पॉक्वार्व कर दो तेसाओ यहां पर शिकेट कर दो थो ऑग हुश है तो झाल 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 कप्तान आड़ी यहाँ पर गेत बाजी की शुरुआत करते भे पहली गेंद उसको उड़ाना चाहते थे स्क्वेले के उपर से डाट बाल मौका बन सकता था फील्ड थोड़े चुस्ट होते शांदा शोट नतीजा छे रन या चार देखना चार रन पहारी किनारा बना भी के डिया बर कप्तान ने चट का बहा नी खा बड़ा भी के डिन फूम बले बाजी आउट होते वे पहारी किनार बन सकता है अमुमन नमबर तीन पर हंकुष बल्ले बाजी करते पर लेकिन आज बजलाव है कुशल को आज शांतिलाल तेरा नमबर की जर्सी में आज इनको प्रमोट किया गया है बल्ले बाजी में जी हाँ अच्छी गेंद यहां बर कप्तान की अच्छी वाप्ती कप्तान की देखने को मिने विकेट चटकाया बड़ा विकेट वहां मिला अभी भी इलाइंस ने उनके एक और इन्फरम बल्ले बाज को थामे रखा है ओ बहत्रीन गेंद देखना होगा यह चुरनीत के तहट वाज उत्रे हैं जहां कुछ को नंबर तीन पर नहीं भेजा उन्होंने क्या उसमें उस सफल होंगी या और सफल ये तुब वक्ती बताएगा अच्छी गेंद अच्छी गेंद कप्तान की यहां पर कोई मौका ने शान दिलाल के पास डिरेक्टिट यहां पर जरूर है अब पार के तरफ वो नजरे जरूर वहां पर विकिट कीपन ने रखिए पर लेकिन जानते हैं थे कि बहले बाद स्क्रीस पहुंच चुके थे इसे के साथ पहला ओर समाप्त एक ओर कि समाप्ती पे चार एक विकिट के लुक्सान पे लोकेश चाट कल बहतरी इंगें बाजी की थी नोने ट्रिपल विकिट मेडन क्या कमाल का पहला हुवर था इंका अच्छी गेंद यहां पर आफस्टम के बहार लगातार अच्छी लेंद पर हिट करते हुए यहां पर कप्तार ने एक बड़िया शुरुवाद दिया अपनी टीप को अब उस लेह को बरकरार रखना चाहेंगे अब लोकेश चार्ट एक और अच्छी गेंद यहां पर लगातार दबाव बनाए रखते हैं बल्ले बाजों के ओपर हमने देखा है पूरे टोर्नमेंट में कि जब जब गेंद हलकी सी आफस्टम के बाहर होती है वो गुड लेंट एरिया पर जब गेंद पढ़ती है तो वहां से रन बनाना थोड़ा मुश्किल एक और बैतरीन के इंद एक और कमाल की के इंद इसलिए वो दाए हाथ बाए हाथ का कॉम्बिनेशन जो इस टीम के लिए काफी सफल रहा है पर काफी गहरा है गहराई है लाइन्स के बल्ले बाजी में और पैतरीन चार गेंदे यहां पर एक भी गेंद बल्ले पर नहीं लगी यहां पर दबाव बनाया रखा है यहां पर महावीर के उपर कल का मुकाबला यह खेले नहीं थे इनको विश्राम दिया गया था आज बड़े मुकाबले फिर से इनकी प्लेंग लिए में वापसी हुई है कदमों का किया इस्तमाल लेकिन नतीजा वही प्ले एनमिस कल भी इनो अपना पहला हुवर ट्रिपल विकेट मेडन के साथ किया था क्या आज विकेट re hadd मेडन के साथ करेंगे बै तरी áz लेब में नजर आए तो कि इन बाद जिनोंने अपनी के इन बाद इसे काही प्रभावित किया है जिस तरी के इस को बहार लहराते नज़राएं तो देपिलाल और एक लोकेश का बैठी डूवर कोई जवाब नहीं च्छे की च्छे गेने खाली मानों विकेट कीपर और गेन बाजी खेल रहे थे यहां पर इसी के साथ दूसरा वर समाप दो वर की समापती पे चार एक विकेट के दुकसान पे जारी रखेंगे अपने के इंदाजी हवा में गेंद क्या फील्डर शेलेश इस तक पहुच पाएंगे जी नहीं भूल जाएए कोसो दूर है यह तो लगता चारन पूरे आबर बल्लवास को मिल जाएंगे यही इसी प्रेकार का शॉट भावानी ने लगाया था और उसके बाद इनोंने उनका विकेट चटकाया था और वही गेंद थी यहां बरबर अब की बार बाहरी किनारा नहीं मिला गेंद बास को आठ रन एक विकेट के नुकसान पे धीरे धीरे थंडी हवाय चल रही है पर लेकिन कोच मनीश के पसीने क्यों आरे हैं यह समझ नहीं आए और फुल टास केंती बस टाइम करना था गैब डूड़ना था ताकत से मारने गए इसलिए वहां बीट हुए अच्छी वाप्तिया बर गेंद बास के दौरा आर्ट रान एक विकेट के नुकसान पे मुकाबला तो समाप्त हुआ नहीं यह फायर वर्क कहां चुरू हो गए यार ये तेज़ी से रन के ले जाते है रन पूरा कि अच्छी दौर विकेट के बीच आमित वहां शॉट विडियो गिट पे मौजूद थे अब फील में पूरी तरीके से बदलाव होगा मिड विकेट से वहां पर अब लॉंग ओन पर आएंगे किशन दूसरी तरफ लॉंग ओन के फील्डर को अब एक्स्टा डीप एक्स्टा कवर पर तैड़ात करते हुए या वाइडिश लॉंग ओफ और एक स्ट्रेटिश मिड ओफ यहां पर रखा है ओ अच्छी गेर आज एक बैतरी ले में नजर आएगा यहां पर कप्तान एक एक्जामपल सेट किया जुन्हें अपने गेंद बाजों के लिए एक और डॉट बॉल आज एक भी गेंद इनके बल्ले पर चड़ी नहीं है और इसी के साथ यहां पर तीन ओवर समाप पावर प्ले की समापती पर स्कोर होते वे नौरण दो विकेट की नुक्सान पर झालता ओब भी जुक्त्रों झालता झालता जब जोjak पर झालता थांभ ताला है झालता भी झालता चड़ीग झाल ships वो दो प्लेट की तीन ओर कि सवापती नो रन दो एक विगेट के नुक्सान पे गेन बाजी में अब आते वे अमित पावर प्ले या सवापता फील खुल जाएगी दो वर आगे दोड़ते वे हमारे म्यूजिशन अशोग जी जब जब गेंद यहां पर पड़ी है रन बनाना मुश्किल है और अब दस्ताने था में कप्तान है इनकी विकिट कीपिंग इजित्ती तारीफ की जाए उत्ती कम है और जाइंट्स के एक्स्ट्रा खिलाडी तो हमेशा मैदान में नज़र आते ही हैं आपको लगता कैमरे से बहुत लगाव है इनको इसलिए बार बार कैमरे के सामने आते रहते हैं यह लीजी बड़िया ड्राइब सीधा फील्डर के पास हलकी समिस फील रन नहीं लेंगे यहांपर चालीज की इन्दे उन्चासरन बनाने यहांपर बड़िया गहांपर बचलीज कर लो ले इन्चासरन ज्चासरन पूरा क्या झालीज समिस बड़िया यहांपर नाच वर गता है आज ये चीज समझ में नहीं आई इस बल्ले बाज ने नो गेंदे खेल ली एक भी गेंद बल्ले के अड़ी नहीं और जब जब ऐसे लगता है कि महावीर स्ट्राइक पर होते हैं जब जब मावी एरे स्ट्राइक पर होते हैं ऐसे मानों कि बल्ले बाज है ही नहीं विकिट कीबर और गेंट बाज खेले जा रहें गेंट से अच्छे खिलाड़ी है और एक और गेंट प्ले एंड मिस तबाव बढ़तावा उनके उपर हमोमन ऐसी पारी हमको देखने को मिलती नहीं इन से बड़िया स्ट्राइक करते हैं बड़िया हिट्स लगाने के लिए माहिर है यहां पर अपने रनाप खोते वे पर लेकिन तारीफ करनी होगी जाइन्स के गेंट बाज होगी क्या कमाल के स्पेल्स देखने को मिलें उनके गेंट बाजों के दुआरा लोकेश जिन्हों ने पिछले मुकाबले में एक रिदम प्राप्त किया था इस मुकाबले में उसी रिदम से गेंट बाजी की सबसे पहले कप्तान ने अच्छी शुरुआत की कि इन बाजी की विगेट चटकाया बड़ा विगेट प्राप्त किया आखिर कार टाइमिंग और मिलती हुई उनको बल्ले से पहला रनाता हुआ वो पहले रनाने के लिए उनको क्यारा गेंड लगी और अब पता नहीं जब इनके बल्ले से और रना सुका है तो ये बड़ी तूफानी अंदाज बल्ले बाजी भी कर सकते हैं अब इसी के साथ चार ओवर यहां समाब चार के बाद 11 अब 36 में चाहिए 47 ग्यारा गेंदी एक रना साजन सिंग आए हैं गिन बाजी करने के लिए 16 नंबर की चर्सी महाविर सिंग इनके ओपर काफी दबाव अब उनकी इंदों को कवर अप करना चाहेंगे इस ओवर को बड़ा बनाना चाहेंगे क्या साजन की इस ओवर में वो बड़ी इट्स लगा पाएंगे क्या फिर यहाँ पर जिस प्रकार से अब तक वो बल्ले बाजी उनकी चल रही है उसी प्रकार से गेंद बाज खिलाते रहेंगे काफी यहाँ पर समय लेते वे कप्तान फील लगाने के लिए डीप स्क्वेल लेक मिड विकेट लॉंग ओन लॉंग ओफ स्वीपर कवर यह पांच किलाडी बॉंडरी लाइन पर तहनात ऑन साइट पर खेला यहाँ पर पहला रन तेजी से दोड़ा और एक रन से संतुछ ठोना होगा अब यह तो देखना होगा कि किस रन नहीं थी कि सहत लाइन सब आगे यहाँ पर खेलेगी क्योंके इन फॉर्म बल्ले बाज अंकुष को आज उन्होंने भीजा नहीं यह पीछे रखा हुआ है बल्ले बाजी में बढ़िया प्राहार फिल्डर डीप में किशन मौजूद शैलेश और किशन दोनों की अच्छी जुगल बंदी लॉंग ओन लॉंग आफ पर अच्छी फील्डर मौजूद बढ़िया पंच अच्छी फील्डिंग वापर अलगा सा मिस फील्ड इसके चलते एक रखन मिल जाएगा अच्छी गेंद रन लेना चाहते हैं लेकिन नहीं यहाँ पर कप्तार उच्छाइथ हैं पर लेकिन आम बायर ने नाट आउट का इशारा दिया है रन लेना चाहते हैं दे शानती लाल पर लेकिन सही समय से वापस लोटाया अपने साथी को महावीर ने वापर अच्छी फील्डिंग यहाँ पर अपने फालो त्रूपे सज्जन के द्वारा हवा में गेंद किशन नीचे कैच छूड गया याद उस पहले मुगाबले की आ गई होगी जहां इसी प्रकार से इन्होंने भवानी का कैच छोड़ा था एक अच्छे फील्ड आ रेकिशन प्रयास अच्छा मुमन यह ऐसे कैच छिज्ज आसानी से ले लेते हैं अब की बार शेलेश एक्शन में है और वो नहीं करेंगे कोई गलती महावीर का बड़ा विकेट मिलता हुआ इसी के सायात पास चोवर की समापती पे पंद्रा रन दो विकेट के नुकसान पे समय हो चुका है टाइम आउट का करे बार है झाल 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 आपने दूसरा और यहां करने आते वे नहीं बलेबास बाएं हाथ के बलेबास अंकुश स्ट्राइक पे शान तिलाल अंद्रूनी किनारा और विकेट पे जाकर गें टक्राई तीसरा जट का यहां लेखता वा लाएंस को नए बलेबादी कप्तान स्वेम आए बलेबादी करने के लिए 29 गेंदे 43 रन कप्तान अब क्रीज पे मौझूद कप्तानी पारी खेलनी होगी उनको अगर मुकाबला अपने नाम करके बनना है चैंपियन एक कप्तान ने अपना कार यह भली भाती किया बहतरी इनके इन बादी स्पेल उनका देखने को मिला दो और नौरन देख विकेट और अच्छा कार यह करते वे विकेट के पीछे करारा शॉर्ट महाँ पर प्रियास अच्छा था कि इन बाद का कैच पकड़ने का एक रिन मिल जाएगा पहली गेट पर प्रकाता कोलते में यहाँ पर नौरत साओ अच्छ पहली बाद स्ट्राइक पर होंगे हमोमन वन डाउन बैटिंग करते नजर आये अभी तक लेकिन आज नमबर चार पर बल्ले बादी कर रहे हैं पहली गेंड बढ़िया गेंडी और कर जिसको और साइड पर किल्ले में काम्याब रहे हैं दूसरे और के लोटते वे अच्छी दौर्ट विक्टों के बीच यहाँ पर ओ क्या यह गेंड पकड़ ले तो नूरत रहा ना उठो जात कट अच्छा केलते हैं पूल अच्छा लगाते हैं ड्राइव बैटरीन केलते हैं अंकुष और गेंड के मेरिट के साब से शौर्ट केलते हैं अच्छी गेंड उतने बड़ी अंदाज में कलायो से खेला ओन साइट पर एक रेंड ओ दबाव बनाया उस दबाव के चलते मिस फिल्ड देखने को मिली जिसमें एक अतिरिक तरहन और मिलाया पर लाइंस को 38 रनों की दरकार 26 गेंडों में फिल्ड में हलका सबस्द लाव अब शौट मिड विकेट पर एक फिल्ड को तैनाद करते हुए और सभी याँ पर इसी के लिए वह फिल्ड अंदर लाया था गेरे के ताकि बुरा नासानी से मिले नहीं वहाँ पर खेलना था चाहते थे याँ कवर ड्राइब पर अंदरों ने हिस्से के गेंड लग कर जाते हुए मिड विकेट की तरफ दिशा से बटकते हुए वाइड का इशारा अंपायर का से तीसरे नों के और दरकार है पच्चीस के दो में कफ़तान यहाँ पर और तलाब करते हुए अपने की इंदाबास के साथ कि अच्छा से बटकते हुए अच्छी गेंड अच्छी फेलिंग है आपने फालो त्रू में इसे के साथ अच्छे होबर समापत अच्छे होबर की समापती पे 21 तिन वीट की रुकसान पे 37 रनों के दरकार 24 की इंदों में अब देखना वह किस से कफ़तानी होवर कराते हैं वर किश्छन को बाकरबन मिलाते हैं पहली बार पहली बार अधर ने किनारा यहां पर लगा किन्द यह बफाई लेके फील लेके द्वारा फील कर ली जाएगी एक रहना सारी से पूरा किया बले पासुने तेईस गेंदे चत्तीस रण इस बले बास का चलना जरूरी आज उमीद की परे एक पारी खेल गए महावीर अमूमन तस बारा केंदों में बीस पचीस रण बना ले थे पर लेकिन आज सोला केंदों में दो रण बना पाए जिसके चलते हो दबाब बना अगर बासों के जित्ती तारीफ की जाए उत्ती कम जिस तरी के से उन्होंने इन बले बासों को खामोश रखा हुआ है अंकुष के लिए फील्ड की तरफ एक नज़र डालते हैं डीप स्क्वेर लेग और अब उस पर बदलाव करते हैं आपर गेरे के अंदर स्क्वेर लेग फील्डर डीप मिडविकेट काउ कॉरनर बे फील्डर लॉंग हो और ये तीन फील्डर ऑन साइड में बड़िया ड्राइव है ड्राइव है अच्छा खेलते हैं यहाँ पर जाइंट्स के समर्था कफी जोस में नज़र आ रहे हैं यहाँ पर प्रहार अच्छा फील्ड डीप में मौझूद एक ही रन से संतुष्ट होना होगा बले बाजों को अच्छे फील्ड प्लेस में ड्याबर कफ्तान के दुवारा किशन जो लीडिंग विकेट टेकर की होड में है यहाँ पर पांच विकेट अभी तक चटका चुके हैं इस प्रतियोगिता में किसा सता है यह उनो दो भूसके ने अब इसको टाइम ने कर पाए डॉट बॉल खामोशी शिचाई भी यहां पर इस समय एक टीम काफे चोश में यहां पर दोनों बल्ले बाजों में दम कम है कि मुकाबला वो अपने टीम को जिता सकते हैं मिस टाइम बड़ा विकेट बड़ी समय पर किशन ने चटकाया एक और विकेट अब जिम्मेदारी प्रालाद और कप्तान नूरत के ऊपर आज वो निरने यहां पर अंकुष को नंबर चार पर बल्ले बाजी कराने का टीम के लिए सफल नहीं रहा अच्छा कैच कप्तान के द कि अच्छा को एगा और आड़ी ना श्टाउज जीता और वो चीज आज पहली बार करने का न्योता दिया लाइंस को जो अब तक वो इस टूर्णमेंट में नहीं कर पाए पहली गेंट पर सीधा फील्डर को ढोड निकाला ओ, यहाँ पर बड़ा विकेट, बड़ा विकेट प्रालाद का बड़ा विकेट क्या इसकी जरुवत थी पहली गेंट पर अब अठारा गेंटे बची है, रन बनारे चौतीज अठारा गेंटे चौतीज रन अब कप्तान को निकालना होगा मैच क्योंकि कप्तान कई वो ओवर था जहां से मुमिंटम मिला था जाएंट्स को प्राहर किया गेंट को पॉइंट के उपर से निकाला दो रन असानी से मिल जाएंगी शेले इश्टीप में मौजूद अच्छी फीलिंग सत्रा गेंदे बत्तीस रन आज या तो नायक बनेंगे या कल नायक बनेंगे इस मुकाबले के कप्तान सत्रा गेंदे बत्तीस रन आधी टीम पेविलियन जा चुकी है और क्या ये स्टंप हो गए जिने नौट आउट का अमपार का इशारा कफ्तान नूरत ने किया कदमों का इस्तमाल वो चीज़ वहाँ पर लोकेश ने देखा और उनसे दूर की गेंद को बढ़िया कलेक्ट वहाँ पर आडी का पर लेगिन काईना के थोड़ा समय ले लिया वहाँ बर स्टंप करने में गेंद कलेक्ट की और सीधे अगर स्टंप पर ले जाते तो आउट हो जाते लेकिन कलेक्ट करेंगें स्टंप के पीछे अपने हाथों को ले गए और उसके बाद वह समय उनको जो लगा उसमेरा बल्ले बास क्रीश में पहुंचे आगर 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 शोला गेंदे बत्तीस रन बारा रन प्रती ओवर थंडी हवाएं चलती भी किसकी तरफ ये मुकाबला रुक करेगा लोफल टास चूग गए एक रन मिल गया यहाँ पर 15 गेंदे 31 रन पूरी रन नहीं थी कि तहट आज गेंद बाजी देखने को मिली है यहाँ पर जाइंट्स के गेंद बाजों के दौरा फील्ड प्लेस्में बढ़िया कप्तान के दौरा और उनको पदा दा कई ना कईस मुकाबलेगा अगर कोई नतिजा बदल सकता दा और प्रेलाद था उनके लिए पहली गेंद पर जो फील्ड उन्हें लगाई प्रेलाद ने उमीद नहीं की थी कि वो केंद सीधी फील्डर के हाथ में जाएगी पर लेकिन एक और बड़ा के लाड़ी इस टीम में है जिसकी बल्ले बादी अबने अभी तक ज़्यादा देखी नहीं देविंदर ये भी केल का रुख बदल सकते हैं चौदा गेंदे तीस रन एक और मिल जाएगा यहां पर यह वाइट होगी यहां पर निश्चत रूप से काफी दूर कर बैठे गेंद को तेरा गेंदे यह टाइस रन दबाव निश्चत रूप से बल्ले बाजू पर यहां पर बल्ला चलाया जरूर पर लेकिन चड़ी नहीं बल्ले पर दोरन की मांग कर रहें दूसर रन के आना चाहते हैं लेकिन दूसर रन नहीं मिलेगा इसी के साथ ओवर समापत अब बारा के इंदे 27 रन किस से करवाएंगे यह नव ओवर अगर पहली पारी की बात करें तो यह सी ओवर से मुमेंटम मिलना शुरू हुआ था चाहिंस को क्या लाइंस भी वो मुमेंटम प्राप कर पाएंगे गेंदाजी अब किशर करने हैं है एट्रिक पर यहां पर यह है पीछले ओवर में दो गेंदों में दो विगेट चटकाए थे क्या यह हैट्रिक लेपाएंगे साथ विगेड अभी तक इस टोर्णमेंट में ले चुके है सामना इनका देविंदर करेंगे यहां पर हैट्रिक बॉल गेंद हवा में फिल्ड डीप में अच्छी फिल्डिंग वाँ पर एक रन मिलेगा यहां पर ग्यारा गेंदे चब्वीस रन बड़ी हिट्स के बिना ये बुकाबला अपने नाम नहीं कर पाएगी लाएंज डून ने होंगे हो बड़े हिट्स गेंद हवा में फिल्ड डारामी तुआ प्रियास अच्छा एक रन या मिलता वा दस गेंदे पच्चीस रन उन बड़ी हिट्स के प्रियास दोनु बल्ले बास कर रहें यहां पर दिमी गत्ति किये केंद याँ पर रन लेना चाथ दे लेकिर रन मिलेगा याँ पर नो केंदे पच्चीस रन गेंद उची गई यह फील्डर उसके नीचे है और बल्ले बास डगाउट में है एक और विकेड़ी आकीशन को मिलते वी आठ गेंदे पच्चीस रन ने विल्बास को शलाएं याँ पर आठ केंदे पच्चीस रन क्या यह बल्ले बास दो बड़ी इट लंगा पाएंगे इस ओवर में स्कूर बल्ल फील्ड और उसके नीचे शेलेश और उन्होंने नहीं की कोई गल्टी एक और विकेड़ी आठ जात गेंदे पच्चीस रन फिर से मौका है ट्रिका अब जो भी करना वो कप्तान को करना होगा करा है यही आ डोड़ लीजी के साथ आक्रीव और पच्चीस रन तक कप ताल लगादिन नहीं जिए चार बड़ी हीट से अगर बनना है चैंपिन जिए चैंपिन जारी किनारा एगरन मिल जाएगा अब पांच गेंदे चौबीस रन जाइंट्स का बैटरीन कमबाक अची गेंद फिल्डर उसके नीचे नहीं दूसे रन के लिए क्या लोटेंगे कप्तान जी हाँ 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 अभी अनने दो रन लिये हाँ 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 चार गेंदे बाइस रन अब मात्रों प्चारिक ताब रह गई बस क्या अक्षांदार कमबाक देखने को मिला है आपर जाहिंस का एक और विकेडिया गिर जाएगी किशन नहीं की कोई गल्ती अब दो गेंदे बाइस्राइब झाल झाल मुकेश नाइवल बाज गेंड हवा में गेंड बाज उसके तरफ दोरते हुए आखरी गेंड की स्रान और इस गेंड के बाद हमें मिल जाएगा हमारा चैंपियन क्या कमाल का कमबैक तेकनी को मिला इस टीम के दोरा वो टीम जो फाइनल की होड से पहले बाहर हो रही थी एक कैच जो किशन का चूटा रॉयल्स के वरुद उस मुकाबले के बाद ये टीम अलगी नज़र आई है तो अवाइड काई सारा याप आच रन मिल जाएगे वाइड के और ठैर जाएए ठैर जाएए अब ए गेंद सुल आरण स्लोर बाल बहारी खिनारा इसी के साथ 15 राइण से प्राग्या जाएट से इस मुखाबले को अपने नाम किया और प्राग्या प्रेमियर लीग सीजन ओन के बन चुके चैंपियन क्या उन्दा प्रदेशन राइस टीम के दुआरा कप्तान ने जीता टॉस वो चीज पहले की जिसके लिए वो जानते थे कि लाइस ने अब तक किया नहीं लाइस को कर कीजिया फिल्डिंग और उस ततीजे को सई साबित कर दिखाया इन्होंने और इस मुकाबले को पंद्रा रंच से अपने नाम करके बन चुके ये विजेता बन गए ये चैंपियन सीजन वान के यहांबर प्राग्या प्रेमियर लीग काका कमाल का मुकाबला और बैतरीन जीत यहांबर आप है त्री जीत यहांबर का शांदार प्रदेशन यादी कर को मिला प्रागिया लाइन्स यहां पर 58 रन नहीं बना पाई 15 रन से उनकों शीकस्ट मिलती ही प्रागिया प्रेमेर लीग सीजन वन के चैम्पियन्ज विजेता हमें मिल चुके हैं यहां पर लाइन्स ने यह मुकाबला अपने नाम 15 रन से किया बन चुके है चैंपियंज यहां पर कमाल की गेंदबाजी देखने को मिली हरे गेंदबाज के दुआरा शुरुआत पहले कप्तान ने की बड़ा विकेट चटकाया वा भवानी का और कही न कही लाइन्स आज थोड़ी सी गलतिया करते वे नजर आए पहले कप्तान ने नवे ओवर में जिस प्रकार से ओवर किया फिर उसके बाद उन्होंने बड़ी गलती की अंकुषक उन्होंने उनके इस्तान पर नहीं भेजा आज यही नतीजा रहा कि इस मुकाबले में वो आज अवल नहीं आपाए और उस रेस पे पीछे रहे गए उस मुकाबले को अपने नाम जाइंट्स ने पंदरा रंसे कर लिया झाल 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 कर दो की तो यहां पर अटावंडर के लक्ष में सब्रवादी करण बनाए कपता नौरत साहूने नौरन पर लेकिन आज नी राज किया टॉप ओर्डर नहीं हाँ पर उसके चलते दस ओवर में मातर भी आली सन बना पाए गेंदबाजों की बात करें तो कुछ पहतरी गेंदबाजी स सब्सक्राइब को देखने को मिले सर्वर शेष्ट गेंदबाजी किशन गूजर चार विकेड़ों ने चटका है दो विकेड़ सजन को मिले अमित कपतान रा आड़ी को एक एक विकेड़ मिला पहले बले वाज़ी करते हुए यहां पर चाइंस ने बनाए 57 रन जिसमें कजंदर ने सबसे जादा बी सन बनाए गेंदबाजों की बात करें वहां पर लाइन्स के लिए सर्वादेकर गेंदबाजी भावानी सिंगने की पांच रंदे के तीन विकेड़ों उसके जवाब म लाइन्स मातर बियाली सिन बना पाए 8 विकेट कोकर और किशन गुजर का शांदार स्पेल 2 वर 5 रन 4 विकेट सजन ने भी तेरा रंदे के 2 विकेट जटकाए वहां पर और इस मुकाबले को अक्या जाइंस ने 15 रन से अपने नाम किया क्या जाई जाढ दूत्शवाए भी तो रन से वी तेरा रंदार स्वाइब का अग। झाल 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 काफी डिमांड में रहे हैं मनीश बतोर कोच के रूप में झाल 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 झाल